नमस्कार, आप सबों का स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये मिट्टी का तवा है। आप लोगों का भी जिज्ञासा होगा और मेरा भी है। मैं ये सोच के रही थी कि मिट्टी के तवे में हम पूरी बना सकते हैं क्या, रोटी बना सकते हैं क्या? तो रोटी का वीडियो तो मैं डाली, सक्सेसफुल मैं रोटी बना ली थी, सक्सेसफुली बन गया था। और ये पूरी का जिज्ञासा था तो वो आज मैं पनीर पराठा बनाई जो बहुत ही अच्छे से बन गया। तो इसका रिव्यू लेकर के मैं आई हूँ, बहुत ही अच्छा बना और स्वादिष्ट भी बहुत बना। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, बिल्कुल अच्छे से ये बन गया है। तो चलिए नॉर्मल ये आटा मैं थोड़ा सा अजवाइन और रिफाइंड डाल के गूँथ ली थी, वो सब दिखाने में मैं टाइम नहीं बर्बाद करूँगी। और देखिए कितने अच्छा से बना है, बिल्कुल अच्छा कलर साफ लगा है और खाने में भी नॉर्मल तवे के टेस्ट से बिल्कुल अलग है। तो देखिए ये पनीर 200 ग्राम में कद्दूकस कर ली हूँ। इसमें कसूरी मेथी, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, थोड़ा सा अजवाइन और आधा बिल्कुल बारीक किया हुआ प्याज काट दी हूँ। अगर लहसुन प्याज आप नहीं खाते तो आप बिना लहसुन प्याज का भी बना सकते हैं। और इस सबको मैं मिला दी हूँ। आधा चम्मच मैं नमक डाली हूँ छोटे वाले से। नमक और मिर्ची आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालें। और ये रोटी आटे का लोई बना करके उसमें भर दी हूँ, फिल कर दी हूँ ये सारा पनीर। और नॉर्मली पूरी बेल ली हूँ और फिर उस साइड में तवा डाल दी हूँ और नॉर्मल लोई करके बेल ली हूँ उसको। और तवा उधर चढ़ा दी थी। लो टू मीडियम फ्लेम पे उस तवे को मैं गरम की हूँ। हो सकता है तेज़ पे भी हम गरम कर सकते हैं, पर मैं डर से उसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही गरम होने के लिए डाली और बेल करके एक प्लेट में मैं रख ली। देखिए ये तवा चढ़ा दी हूँ। <laughs> डर से मैं बार बार देख रही हूँ कि कहीं गैस का फ्लेम तेज़ तो नहीं है। और ये मैं डाल दी हूँ और एक बगल हो जाएगा जैसे नॉर्मल पलट दी, फिर दूसरे तरफ भी हम पलट करके उसमें दूसरे तरफ जब पलटी तो उसी टाइम रिफाइंड या घी जिसमें भी आप बनाते हो वो डाल दें, ताकि मतलब तवा मिट्टी का है तो डर लग रहा था, तो वो डाल करके खूब अच्छे से मैं बना ली।
मैं
इसी तरह मैं दो पूरी बना ली और दो तीन और बनाना है पूरे में, इसी तरह मैं बना लूँगी। पर मैं पूरे पूरी बनाने के प्रोसेस में गैस का फ्लेम मीडियम ही कर रखी हूँ, तो आप लोग भी इसका ध्यान दीजिएगा। और बहुत अच्छे से सारा पूरी हमारा बनकर तैयार हो गया और पनीर पराठा बन गया है और काफ़ी टेस्टी बना।
जो नॉर्मल तवे पे हम बनाते हैं नॉन स्टिक या लोहे वाले तवे पे, उससे बिल्कुल टेस्ट अलग है, बहुत स्वादिष्ट है उससे।
साइड में इसको पलट दी, अच्छे से पलट गया। पूरी भी अच्छा बन गया है। पिछला वीडियो में रोटी का आप लोगों को दिखाई थी, पर ये पूरी भी अच्छी तरह से बन रही है।
तो ये पूरी बनकर तैयार हो गया है पनीर वाला। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइए और रिव्यू में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि कैसा बना।
पराठा या पूरी जो भी बोलिए आप इसको।
मैं तो अपने हिसाब से इसका रिव्यू बहुत ही अच्छा दी हूँ और कि बहुत अच्छा तवा है और टेस्ट में भी बहुत अच्छा आ रहा है।
ये हल्के हाथों से थोड़ा सा हल्का ये मिट्टी का तवा है, इसलिए मुझे थोड़ा डाउट है, इस वजह से थोड़ा सा रिफाइंड डालने के बाद मैं ये पूरी डाली हूँ।
तो देखिए ये तीसरे चौथी पूरी बना करके डाल रही हूँ।
तो देखते हैं कैसा बनता है ये पूरी।
तो सारा इसी तरह बेल के भी रखी और बनाई भी, तो आगे का भी सारा बना लूँगी।
हल्के हाथों से मैं बेल ली हूँ, थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है कि फूटे नहीं है हमारा पूरी।
और इस तरह हमारा सारा पनीर पराठा बन गया है।
इस तरह से उलट पुलट के मैं बना ली।
तो आप लोग भी अगर मिट्टी का तवा यूज किए हैं तो ज़रूर कमेंट में बताएँ कि कैसा रहा आपका मिट्टी तवे का यूज का एक्सपीरियंस।
ये हल्के हाथों से थोड़ा सा हल्का ये मिट्टी का तवा है, इसलिए मुझे थोड़ा डाउट है, इस वजह से थोड़ा सा रिफाइंड डालने के बाद मैं ये पूरी डाली हूँ।
मेरा तो बहुत ही अच्छा रहा, टेस्ट के अकॉर्डिंग भी मैं बहुत अच्छा, बहुत पसंद की इसको, टेस्ट बहुत ही अच्छा आया।
तो देखते हैं कैसा बनता है ये पूरी।
तो चलिए मैं बीच-बीच में बिल्कुल भी लो फ्लेम और मीडियम पे ही ये सारा बनाई हूँ। तो मैं बार-बार इसलिए बोल रही हूँ ताकि बहुत लोगों का ये होता है कि मैंने तेज़ गैस पर बनाया तो क्रैक हो गया तवा, इसीलिए मैं बोली हूँ। तो देखिए आइए आप लोग भी पनीर पराठा खाइए चटनी के साथ। ये हरा धनिया, पुदीना और आंवला का चटनी है, नमक और मिर्च डाल के। तो आप लोग भी इंजॉय कीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।